लंबे समय से जम्मू कश्मीर के युवा जो है प्रदर्शन करते नज़र आए और हमेशा यही आवाज़ उठाते आए कि यहाँ पर बहुत अनएम्प्लॉयमेंट यानी कि बेरोज़गारी है। बच्चों के लिए नौकरी मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो चुका था। बच्चे हाई लेवल स्टडीज़ करने के बाद भी, डिग्रीज़ लेने के बाद भी जो है अपने घरों में ही बैठे रहते थे, क्योंकि पोस्ट जो है वो नहीं निकाली जाती थी और बच्चे जो है वो बेरोज़गार हो जाते थे। एक लंबा समय के बाद इंतज़ार जो है उनका ख़त्म हुआ है और हमारे LG Manoj Sinha ने एक बड़ी राहत जो है जम्मू कश्मीर के युवाओं को दी है। अगर मैं बात करूँ तो हमारे मनोज सिन्हा जी यानी कि गवर्नर जो हैं वो लगातार ऐसे बयान दे रहे हैं जिस वजह से लोगों को जो है वो राहत मिले, चाहे वो फाइनेंशियल असिस्टेंस हो, चाहे नौकरियों के बारे में हो। हमारे गवर्नर ने प्रॉमिस किया था कि पच्चीस हज़ार नौकरियाँ जो है वो युवाओं को जम्मू कश्मीर के दी जाएगी, ताकि लोग बेरोज़गार जो है, जो भविष्य है आने वाला, उन लोगों को मुश्किलें जो हैं वो ना मिले। अगर मैं आज की बात करूं तो उनकी ओर से ये बताया गया है कि sub inspector of Jammu and Kashmir के लिए 800 पोस्ट जो है उन्होंने अप्रूव कर दी हैं, यानी कि 800 सब इंस्पेक्टर की पोस्ट जो है उनके द्वारा अप्रूव कर दी गई हैं, जिस वजह से बच्चों को काफ़ी ज़्यादा राहत होगी। हालांकि इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो फिज़िकल भी रहेगा और रिटन भी रहेगा, यानी कि आपको फिज़िकली भी जो है वो टेस्ट देना पड़ेगा और रिटन भी जो है आपको टेस्ट देना पड़ा पड़ेगा। इसके बारे में आपको पूरी प्रिपरेशन जो है वो करनी पड़ेगी, क्योंकि हर एक के लिए फाइनेंशियल जो है वो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है और ट्रांसपेरेंसी वे में जो है वो जॉब्स मिले ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है। ख़ासतौर से जम्मू की बात करूँ कि ट्रांसपेरेंट वे में जो है यहाँ पर नौकरियाँ नहीं दी जाती हैं, लेकिन यहाँ पर क्लियर बताया गया है कि बिल्कुल ही ट्रांसपेरेंसी से, यानी कि बिल्कुल ही फ्रंट फुट पर आकर जो बच्चे एलिजिबल होंगे उन्हीं को जो है ये नौकरियों का मौका जो है वो दिया जाएगा, ना कि फेवरेटिज्म जो है वो यहाँ दिखाया जाएगा। कोई अच्छा बुरा ये नहीं देखा जाएगा, बल्कि काबिलियत कितनी है वो देखी जाएगी। तो उनकी ओर से जो 800 पोस्ट हैं वो अप्रूव कर दी गई हैं। हालांकि अगर मैं बात करूं सिर्फ 800 पोस्ट सब इंस्पेक्टर की अप्रूव की गई है, साथ ही साथ उनकी ओर से जो है selection process of non gazetted level post, यानी कि जितने भी नॉन गजेटेड लेवल पोस्ट हैं तीन डिपार्टमेंट्स की, यानी कि पुलिस की, प्रिजन्स की and fire and emergency services की, इसके लिए भी रिक्रूटमेंट प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस जो है उसे अप्रूव कर दिया गया है, जिसे एसएसबी जो है वो उसका संचालन करेगी, यानी कि सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड जो है उनके द्वारा इसका संचालन किया जाएगा। मैं तीन डिपार्टमेंट आपको फिर से बता दूं, police, prisons and fire and emergency services. इस वजह से काफ़ी ज़्यादा राहत जो है मनोज सिन्हा द्वारा युवाओं को दी जा रही है। उनकी ओर से ये वादा किया गया था कि पच्चीस हज़ार नौकरियाँ जो है जम्मू कश्मीर के युवाओं को दी जाएगी, जिसके दो दिन बाद ही जो है ये उनका बयान आया है। फिलहाल उनका ट्वीट जो है ये करके उन्होंने जानकारी दी है। मैं आपको एक बार ट्वीट भी उनका पढ़ के दिखा दूँ कि in historic reform of recruitment process service selection board यानी कि SSB to carry out the selection process of non gazetted level post in police, prisons and fire and emergency services departments now. The selections to the post will be based on written and physical test, जो मैंने आपको तीन डिपार्टमेंट में बताए और ये भी बताया ये जितने भी सिलेक्शन प्रोसेस होगा इसमें written process for ensuring smooth career progression, यानी कि टेस्ट रखने का मतलब यही होता है ताकि काबिलियत जो है वो देखी जाए और जो सबसे ज़्यादा एलिजिबल है, जो संभाल सकते हैं अपना ओहदा, उन्हीं को जो है वो जॉब दी जाए ताकि आगे उनका करियर जो है वो स्मूथली चलता जाए और लोगों को भी किसी भी तरह की परेशानी ना आए। जब भी उनको कभी लोगों के परेशानियों को हल करना है, लोगों के लिए उन्होंने सर्व करना है, तो उनको भी जो है किसी भी तरह की परेशानी ना आए। The UT of administration is moving ahead in direction of expanded the process for a recruitment of 25,000 promised jobs in the public sector as well as government departments to empower the youth of Jammu Kashmir। यानी कि जितने भी पब्लिक सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर में हैं, यहाँ पर ऐसी पोस्ट निकाली जाएंगी जिससे जम्मू कश्मीर की यूथ को एक बूस्ट मिलेगा और उनको जो है रोज़गार मिलेगा। उनकी ओर से ये भी कहा गया है कि 1800 पोस्ट जो हैं वो has been advertised by the SSB for recruitment in various departments and more post are being identified gradually, यानी कि जो बाकी पोस्ट रहेंगी उन्हें जल्दी आइडेंटिफाई किया जाएगा और कहाँ पर ये पोस्ट जो है बच्चों को अवेलेबल करवाई जाएंगी वो जल्दी जो है वो पता चल जाएगा। हालांकि अगर बात करूँ तो बैक टू विलेज प्रोग्राम के लिए उन्होंने ये भी कहा है the outlying youth of Jammu and Kashmir have a key role to play in the overall department of the region. Lieutenant Governor asserted that Jammu Kashmir government is planning to reach out to 50,000 youth for financial assistance under the next leg of Back to Village program, यानी कि जो कि उनका अगला स्टेप रहेगा बैक टू विलेज प्रोग्राम के लिए, उसमें पचास हज़ार यूथ को यानी कि पचास हज़ार युवाओं को जो है फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है उन तक पहुंचाई जाएगी। ऐसा प्लान जो है वो किया जा रहा है। यानी कि जम्मू कश्मीर के युवाओं के लिए जो है वो राहत दी जा रही है ताकि यहाँ पर बेरोज़गारी जो है वो कहीं ना कहीं कम हो और ट्रांसपेरेंट वे से नौकरियाँ जो है वो मिले। मैं इसकी अहम जानकारी आपको दे दूँ कि जो ये ट्रांसपेरेंट वे से जो नौकरियां देने के लिए कहा गया है, यानी कि कोई फेवरेटिज्म ना दिखाया जाए, इस वजह से उनके ओर से ये भी कहा गया है जो कि फ़िज़िकल टेस्ट होंगे उसकी एक प्रॉपर वीडियोग्राफी होगी, यानी कि उन जिसका भी फ़िज़िकल टेस्ट लिया जाएगा, उसकी वीडियो बनाई जाएगी ताकि ये पता चल जाए कि कौन जो है फ़िज़िकल टेस्ट में पास है या नहीं है। क्योंकि जब हम रिटन एग्ज़ाम देते हैं, वो एग्ज़ाम की शीट हमेशा सबूत रहती है किसकी परफॉर्मेंस जो है किस हिसाब से रही है। और ठीक वैसे ही जो फ़िज़िकल टेस्ट होगा उसमें कहीं ना कहीं फेवरेटिज़म दिखाकर बच्चों को आगे भेज दिया जाता है और जो एलिजिबल बच्चे होते हैं जिनमें काबिलियत होती है उन्हें साइड पे कर दिया जाता है। लेकिन इस बार ये फैसला लिया गया है कि पर्टिकुलरली वीडियोग्राफी जो है उनकी की जाएगी ताकि कोई किसी भी तरह का फेवरेटिज्म जो है वो नहीं दिखाया जाए और ट्रांसपेरेंट वे से नौकरियां जो है वो प्रोवाइड की जाएं ताकि जम्मू कश्मीर का यूथ जो हमारा आने वाला भविष्य है उनका करियर जो है वो स्मूथली चलता जाए और लोगों को भी जो है वो इनकी सर्विसेज प्रॉपर तरीके से जो है वो प्रोवाइड हो, ना कि फेवरेटिज्म तरीके से जिन्हें किसी काम का नहीं पता और सिर्फ फेवरेटिज्म की वजह से वो अपने ओहदे जो हैं वो संभाल कर बैठ जाते हैं, जो कि वहाँ पर कार्य जो है उनकी ओर से कोई नहीं किया जाता है। फिलहाल जम्मू कश्मीर के यूथ के लिए जो है बड़ी अच्छी खबर थी। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में रखना ना भूलें। ऐसी तमाम अपडेट्स के जुड़े हैं बाहू एक्सप्रेस के साथ।